आप ग्यारा रूपे खर्च करके पेट भर सकते हैं, इस्जत के साथ खाना खा सकते हैं असल में दोस्त ये सिर्फ मैं नहीं हूँ, एक पूरी टीम है, और भी दोस्त हैं, इसमें शामिल हैं, अपना हिस्सा मिलाते हैं और जैसा कि आप देख रहे हैं, आपके सामने लोग खाना खा रहे हैं, तो यकीन ही आपने सच कहा कि इतनी मेगाई के दौर में 11 रुपे में खाना, बहुत सारे लोग अपने तहीं वेलफेर के काम कर रहे हैं, लेकिन मेरे जो एक उतीन है कि दिमाग में लग जाना, तो आप खुद बता चुके हैं, 25 रुपे का यहां पर पराठा है, 15 रुपे का अंड़ा है, 40 रुपे की चाह है, और वो खा के भी पेटनी बर सकता, तो हमारे हैं, और यह 11 रुपे रखने का मकसद एक तो सदकार गौसियाजम रदी लग की निस्बत है, और दूसरा यह कि एक पर सेद साधात हैं, कि जो फ्री के खाने को समझते हैं, को जगात का खिला जा रहा है, खेरात कहला जा रही है, तो ऐसा नहीं है, अलाग साजित कातरी नात्खा हमारे साथ है, तो हम सब यह मिलके टिंवर के चल रहा है, बस तस्वीर मेरी लगी हुई है, मैं चूके देखत अब तो हम देखते,बस अब बचाएं को सीवीर मेरी लगी हुई होने और चाहिए, उसस तुनुक है हैं कि उनके पैसे बचाया ताके उनके ये बचे पेशे पाइसे उनके घर के दीगर मामलात में घाम आ जा जा तर बहुंसा लुखा एं आप ने शृरू किया रहे हैं यह जो राइशी आप ना भी बढ़ाना चाहें आपकी नियत अच्छी है तो यह बढ़ता है और हमने तो नियत की भी है इंशालला के कराची के अंदर यह जितने फ्लाइवर्स है अब यह भी फ्लाइवर है जिसके नीचे आप उन्हें दस्तरखान लगाया तो जितने डिगा से के वह उपर इ ताके अगर यह काम आपको अच्छा लगे और मुझे समझ नहीं आती कि यह अच्छा क्यों नहीं लगे तो पूरी दुनिया में यह काम होता है सर पाकिस्तान में बेश्मार लोग यह काम कर रहे हैं सर अब मैं नहीं हम भी किसी को देख के हमने भी उब्सरवेशन लीए है आपकी मोटीवेशन कौन रहा है सर देखें सेलानी वेलफेर है बहतरीन काम कर रही है पूरे पाकिस्तान के मुखतलिक shadows में वो खाने काम करेए हैं तो हम काफी अर्सिशंग उसको देख रहे हैं वो ब involveition Δिगर और लोग में हैं जो यह काम करर रही है तो एक वहां मेंहीं ह है लेकिन हमारा काम का फैला हो इतना नहीं हमने सिर्फ खाने को फोकस किया हुआ है बीगर काम करते हैं लेकिन कम कॉंटिटी में करते हैं में हमारा जो खाम है न सर वो खाने का है क्योंकि ये बुनियादी जोरुषत है जिसको आपने हम तो छोटे से सुन रहा है ना रोटी हमने उसको फोकस किया हुआ है जी सर अला आपको इस मकसद में काम्याब करें